तो शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। देखो जो इसका पहला क्वेश्चन है इसमें क्या बोला गया है, express each number as a product of its prime factors. मतलब हमें यहाँ पर जो नंबर गिवन है इनका प्राइम फैक्टराइजेशन करना है। ठीक है, जैसे पहले पार्ट की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर कितना है अपने पास 140। ठीक है, तो ये आप बचपन से करते आए हैं। ठीक है, इसका आपने क्या करना है, प्राइम फैक्टराइजेशन। अब आपको याद रखना है इसको यहाँ पर आप डिवाइड करोगे सिर्फ प्राइम नंबर से। ठीक है, प्राइम नंबर आप जानते हैं ऐसे नंबर जिनके एग्जैक्टली दो फैक्टर होते हैं। जैसे यहाँ पर टू हो गया, थ्री हो गया, फाइव हो गया, सेवन हो गया, इलेवन हो गया। ठीक है, ये जो नंबर है ये प्राइम नंबर है क्योंकि इनके एग्जैक्टली दो फैक्टर होते हैं, ना दो से कम ना दो से ज़्यादा। ठीक है, ये सब मैं आपको बता चुका हूँ। चलिए, तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर टू से डिवाइड करोगे सेवेंटी आ जाएगा, फिर यहाँ से टू से हो जाएगा कितना थर्टी फाइव, फिर यहाँ फाइव से फाइव सेवन जा थर्टी फाइव और सेवन वन जा सेवन। ठीक है, ये सब आप बचपन में करते आए हो बचपन से। तो यहाँ से कितना हो जाएगा two into two into five into seven, मतलब जो ये सारी चीज़ें थी ये यहाँ पे आप ऐसे प्रोडक्ट में लिख दोगे। ठीक, अब यहाँ पर दो कितनी बार आया, दो बार आया है, तो आप इसको two raise to the power two भी लिख सकते हो, two raise to the power two into five into seven. तो ये हो गया वन हंड्रेड एंड फोर्टी के प्राइम फैक्टराइजेशन। ठीक, तो ये कौन सा हिस्सा था, पहला। अब दूसरे हिस्से की बात करते हैं। दूसरे हिस्से में क्या है देखो, दूसरे हिस्से में है वन हंड्रेड एंड फिफ्टी सिक्स। ठीक है, तो वन हंड्रेड एंड फिफ्टी सिक्स का प्राइम फैक्टराइजेशन करोगे तो क्या मिलेगा देखो, टू से टू सेवन जा फोर्टीन, टू एट जा सिक्सटीन, फिर यहाँ टू से करोगे टू थ्री जा सिक्स, सेवन में सिक्स गया वन बचा होगा, वन के आगे एट यानी एटीन, तो टू नाइन जा एटीन। अब ये टू से नहीं होगा, थ्री से हो जाएगा, थ्री वन जा थ्री, थ्री जा, और ये थर्टीन से हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ, देखो दो कितनी बार है, दो बार है, तो इसको लिख सकता हूँ मैं two raise to the power two into में क्या है three and thirteen, three into thirteen. ठीक, तो ये था इसका दूसरा हिस्सा। अब बात करते हैं तीसरे की। ठीक, थर्ड पार्ट में क्या है अपने पास, थर्ड पार्ट में है थ्री एट टू फाइव। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसका भी प्राइम फैक्टराइजेशन करना है। तो यहाँ आया थ्री एट टू फाइव। ठीक है, अब लास्ट में ऑड नंबर है तो दो से तो होगा नहीं, तीन से चेक करोगे तो पाँच और दो सात, आठ पंद्रह और तीन अट्ठारह। ठीक है, इनको जोड़ के, डिजिट्स को जोड़ के एटीन आ रहा है, तो एटीन थ्री के टेबल में आता है, मतलब ये भी आएगा, तो थ्री से कर सकते हो, है ना। थ्री वन जा थ्री, फिर एट में थ्री टू जा सिक्स, दो बचा, दो के आगे दो यानी ट्वेंटी टू, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, वन बचा, वन के आगे फाइव यानी थ्री फाइव जा।
फिर से इनको जोड़ोगे तो आप देखोगे डिजिट्स का सम थ्री से डिवाइड है, ठीक है। तो थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री टू जा सिक्स, थ्री फाइव जा फिफ्टीन। आप देखो अब ये थ्री से नहीं होगा, क्यों? फोर और टू सिक्स, सिक्स और फाइव इलेवन, डिजिट्स का सम इलेवन है जो थ्री से डिवाइड नहीं है, मतलब ये नंबर भी थ्री से डिवाइड नहीं होगा। तो अब अगला नंबर क्या है अपने पास, प्राइम नंबर फाइव, तो फाइव से हो जाएगा क्योंकि फाइव से वो नंबर डिवाइड हो जाते हैं जिनके यूनिट डिजिट पे या तो जीरो हो या तो पाँच हो। तो यहाँ लास्ट में कितना है पाँच, तो ये पाँच से डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। फाइव एट जा फोर्टी और यहाँ पे टू बचा यानी फाइव फाइव जा फोर्टी फाइव। फिर से ये अभी फाइव से हो जाएगा, पाँच से करोगे पाँच एकम पाँच, ठीक है, कितना बचा तीन और पाँच यानी फाइव सेवन जा, फिर ये सेवनटीन से हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ क्या लिख सकते हो, देखो थ्री कितनी बार आया है, थ्री यहाँ पे टू टाइम्स आया है यानी three raise to the power two into five कितनी बार आया है, फाइव टू टाइम्स आया है यानी five raise to the power two into seventeen, ठीक है। तो ये भी हो गया। अब बात करते हैं अगले हिस्से की। देखो अगला हिस्सा क्या है, फाइव जीरो जीरो फाइव यानी फोर्थ पार्ट जो है यहाँ पे है फाइव जीरो जीरो फाइव, ठीक। तो यहाँ देखो फाइव जीरो जीरो फाइव, ठीक है। मैं आपको यहाँ पर यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में टाइम स्टैम्प दे दूंगा, तो अगर आपको कोई और क्वेश्चन डायरेक्ट देखना है तो वहाँ से आप देख सकते हो कौन सा क्वेश्चन किस टाइमिंग से शुरू हो रहा है, ठीक है, ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो। हो सकता है ये क्वेश्चन तो सबको आता होगा, तो अगर आपको ये आता है तो टाइम वेस्ट मत करो, सीधा अगले क्वेश्चन में बढ़ जाओ, ठीक। तो यहाँ पर देखो क्या होगा, सीधा ये फाइव से डिवाइड होगा क्योंकि टू से तो होगा नहीं, ठीक है, थ्री से भी नहीं होगा, फाइव फाइव टेन थ्री से नहीं होगा, तो पाँच से करोगे फाइव वन जा फाइव, फिर जीरो जीरो, फिर फाइव वन जा फाइव। अब आपको देखना है कि ये किससे होगा, ठीक है। देखो अब ये फाइव से भी नहीं होगा, सेवन से चेक कर लो एक बार, ठीक है। सेवन से चेक करोगे तो सेवन वन जा सेवन, थ्री बचेगा, थ्री के आगे जीरो थर्टी, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, सेवन से हो जाएगा, ठीक है। तो देखो सेवन वन जा सेवन, तो टेन में से सेवन माइनस कर दो, कितना थ्री बचा होगा, थ्री के आगे जीरो सोचो अपने दिमाग में थर्टी, तो सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट कट गया, थर्टी में से टू बचा होगा, टू के आगे वन यानी कि ट्वेंटी वन, तो सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन। अब देखो अब ये सेवन से नहीं होगा तो किससे होगा, सेवन के बाद क्या इलेवन, इलेवन से हो जाएगा, क्यों, क्योंकि देखो तीन और एक चार और यहाँ पे चार है, तो चार में से चार गया जीरो, ठीक है। तो यानी कि देखो इलेवन से देखने का क्या तरीका होता है कि अगर आपके पास कोई नंबर है तो आप पहला डिजिट, तीसरा डिजिट, पांचवा डिजिट, इस तरह से जितने भी ओड वाले डिजिट हैं उनको जोड़ लो, और फिर दूसरा चौथा ऐसे करके जितने डिजिट हैं उनको जोड़ लो, दोनों का डिफरेंस देखो, दोनों का डिफरेंस या तो जीरो हो या फिर इलेवन के टेबल में आता हो, ठीक है। तो यहाँ मैंने देखा कि ऑड प्लेस पे मतलब पहले प्लेस पे वन है, फिर तीसरे प्लेस पे तीन है, तो एक और तीन चार आया, ठीक है। यहाँ बीच में तो एक ही डिजिट दिख रहा है बस, ये भी चार है, तो चार में से चार गया जीरो, तो जीरो आया या फिर इलेवन के टेबल में आने वाला नंबर आएगा तो इलेवन से हो जाएगा, ठीक है। हालांकि आप डायरेक्ट भी चेक कर सकते थे इतना, इलेवन वन जा इलेवन, ठीक है, फोर्टीन में से इलेवन कट गया, थ्री बचा, थ्री के आगे थ्री यानी थर्टी थ्री, इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री, अब ये थर्टीन से हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से कितना आ गया देखो, यहाँ पर ये आ जाएगा five into seven into eleven into thirteen, ठीक है, ये भी हो गया। इसी तरह से अगला क्या है, सेवन फोर टू नाइन। तो अब देखो जो ये पांचवा पार्ट है इसमें क्या है, seven four two nine, seven four two nine, ठीक है। इसमें बहुत सारे बच्चों को दिक्कत रही होगी, शुरुआत में तो हुई होगी जब पहली बार किया होगा, ठीक है। सेवन फोर टू नाइन, तो यहाँ पर देखो ये किससे होगा, आप जब चेक करते हुए जाओगे तो देखो टू से तो नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि लास्ट में नाइन है, थ्री से भी नहीं होगा क्योंकि डिजिट का सम देख लो, ठीक है। फिर फाइव से चेक करोगे तब भी नहीं होगा क्योंकि लास्ट में जीरो या फाइव होना चाहिए। सेवन से सीधा ही दिख रहा है, सेवन वन जा सेवन, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, बीच में जीरो आएगा, ठीक है, लेकिन नाइन बच रहा है तो नहीं होगा। फिर इलेवन से, इलेवन से भी सीधा दिख रहा है नहीं होगा क्योंकि सेवन और टू नाइन और फोर और नाइन थर्टीन। देखो पहले और तीसरे प्लेस का डिजिट, और प्लेस का डिजिट कितना हुआ जोड़ के नाइन, दूसरे और चौथे प्लेस यानी इवन का कितना हुआ नाइन और फोर थर्टीन, इनको माइनस करोगे चार आएगा। मैंने क्या कहा, इलेवन से जब आप चेक कर रहे हो डिवाइड डिवाइड होगा कि नहीं, तो या तो जीरो आए या इलेवन के टेबल में आने वाला कोई नंबर है तो नहीं हो रहा। थर्टीन से डिवाइड करके देख लेना नहीं होगा, ये किससे होगा तो सीधा सेवनटीन से, ठीक है। मैंने पहले ये किया हुआ है इसलिए मुझे पता है, ताकि यहाँ टाइम वेस्ट ना हो कैलकुलेशन सोचने में, इसलिए मैंने, ठीक है, मतलब बहुत बार पढ़ाया हुआ है बच्चों को, ये कई साल से पढ़ा रहा हूँ। तो यहाँ से सेवनटीन से हुआ कितना, सेवनटीन फोर जा कितना हुआ सिक्सटी एट, तो सेवेंटी फोर में से सिक्सटी एट जाएगा तो कितना बचेगा यहाँ पर सिक्स, ठीक है। सिक्स के आगे टू यानी सिक्सटी टू, सेवनटीन थ्री जा फिफ्टी वन, सिक्सटी टू में से फिफ्टी वन गया कितना बचा होगा इलेवन, इलेवन के आगे नाइन, इलेवन के आगे nine one one nine, one hundred nineteen, तो सेवनटीन सेवन जा वन हंड्रेड नाइनटीन, ठीक है। अब आप डिवाइड करोगे तो किससे होगा, अगला जो प्राइम नंबर है जिसको डिवाइड करेगा नाइनटीन, ठीक है। तो नाइनटीन टू जा आपको पता है थर्टी एट होता है, फोर्टी थ्री में से नाइनटीन टू जा थर्टी एट घटा दो कितना बचेगा फाइव, फाइव के आगे सेवन यानी फिफ्टी सेवन, नाइनटीन थ्री जा फिफ्टी सेवन, फिर ट्वेंटी थ्री बन जा ट्वेंटी थ्री, तो ये कितना हो गया देखो, ये हो गया seventeen into nineteen into twenty three, ठीक है। तो ये हो गया पहला क्वेश्चन। अब बात करते हैं दूसरे क्वेश्चन की। अब देखो जो अगला क्वेश्चन है इसमें हमें क्या करना है, इसमें हमें LCM and HCF find out करना है, जो भी पेयर्स में यहाँ पे इंटीजर्स दिए गए हैं, और फिर वेरीफाई करना है कि एलसीएम इंटू एचसीएफ बराबर होता है प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स के, ठीक। तो कैसे करेंगे इसको देखो, अभी पिछली वीडियो में मैंने आपको ये बताया था कि हम एलसीएम और एचसीएफ कैसे निकालते हैं। हालांकि जो आप बचपन से तरीका करते आए हो, ठीक है, वही तरीका है, उसी का बस थोड़ा सा एडवांस वर्जन है। फिर भी एक बार और समझा दूं, हो सकता है किसी ने वो वीडियो ना देखी हो। तो देखो एचसीएफ के लिए यहाँ पर ये चीज़ करनी है आपको, एलसीएम के लिए ये चीज़ करनी है। इनको याद करने का क्या ट्रिक है वो भी मैं आपको समझा दूंगा ताकि आप कंफ्यूज ना हो, ठीक। तो यहाँ पर क्या है देखो, अभी मैं, ठीक है, इनको भूल जाओ, अभी मैं दो नंबर का अलग से एग्जाम्पल ले रहा हूँ। मान लो पहला नंबर है थर्टी सिक्स, दूसरा नंबर है थर्टी, ठीक है। इनसे मैं आपको समझाता हूँ, जब आपको समझ में आ जाएगा फिर क्वेश्चन करेंगे, ठीक है ना, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। और ये भी मैं आपको बताऊंगा कि एक्स वाई जेड में ये क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा, है ना, फिर क्वेश्चन करेंगे। देखो यहाँ पर क्या है, एच सी एफ क्या होता है, एच सी एफ आप कैसे निकालोगे इनका, product of smallest power of each common prime factor in the numbers. मतलब जो भी आपके पास नंबर्स हैं इनमें पहले आप इनका प्राइम फैक्टराइजेशन निकाल लो, फिर देखो कौन से फैक्टर जो कॉमन है, जो कॉमन फैक्टर होंगे उनमें स्मॉलेस्ट पावर वाला मल्टीप्लाई कर लो आपस में। क्या मतलब वो मेरे कहने का, देखो ठीक है, मैंने क्या किया, मैंने थर्टी सिक्स का प्राइम फैक्टराइजेशन निकाला। थर्टी सिक्स आप जानते हैं फोर इंटू नाइन, तो फोर को आप लिख सकते हो टू की पावर टू, नाइन को लिख सकते हो थ्री की पावर टू, फोर नाइन है थर्टी सिक्स है ना, टू की पावर टू फोर, थ्री की पावर टू नाइन, फोर नाइन फोर जा थर्टी सिक्स। ऐसे आप थर्टी को लिख सकते हो, टू से करोगे फिफ्टीन आएगा, फिर थ्री फाइव जा फिफ्टीन है ना, टू थ्री जा सिक्स और सिक्स फाइव जा थर्टी। चलो यहाँ तक समझ में आ गया। मैंने क्या कहा, मैंने ये कहा कि भाई जब आप एच सी एफ निकाल रहे हो, जब आप क्या निकाल रहे हो, एच सी एफ निकाल रहे हो, यहाँ पे देखो तो एच सी एफ के लिए आपको देखना है कॉमन फैक्टर कौन कौन से है। पहले आपको क्या देखना है, कॉमन प्राइम फैक्टर कौन कौन से हैं। तो यहाँ पर कॉमन कौन है, देखो यहाँ पर टू दोनों के पास है, टू कॉमन है, और थ्री दोनों के पास है, थ्री कॉमन है। फाइव तो कॉमन नहीं है, फाइव को भूल जाओ एच सी एफ के केस में। तो टू और थ्री दोनों के पास हैं। अब टू और थ्री में आप क्या देखोगे, स्मॉलेस्ट पावर कहाँ पे है, उन्हीं का मल्टीप्लाई कर दोगे। पहले टू में आ जाओ, टू में देखो यहाँ पे टू की पावर टू है, नीचे टू की पावर वन है, तो स्मॉलेस्ट कौन हुआ, टू की पावर वन। तो यानी कि यहाँ पे हम लिख देंगे टू की पावर वन इंटू, फिर दूसरा कॉमन चीज क्या है, थ्री, तो थ्री की पावर टू है या थ्री की पावर वन है, तो स्मॉलेस्ट देखना है मुझे, स्मॉलेस्ट कौन है, थ्री की पावर वन, यानी कि यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा थ्री की पावर वन, तो कितना हो गया टू थ्री जा सिक्स, तो यानी इनका एलसीएम आ जाएगा सिक्स, मतलब एचसीएफ आ जाएगा सिक्स, ठीक है। एलसीएम कैसे करोगे, देखो एलसीएम के लिए क्या है यहाँ पर, ठीक है, एलसीएम के लिए यहाँ पर है कि यहाँ पर भी हम प्रोडक्ट ही निकालेंगे, लेकिन इस बार प्रोडक्ट निकालोगे ग्रेटेस्ट पावर वाले का, ठीक है, ग्रेटेस्ट पावर जो भी फैक्टर के हैं, जितने भी फैक्टर इन्वॉल्व हो गए उन सभी का। मतलब यहाँ पे आपको कॉमन नहीं देखना है, यहाँ पे आपको ये नहीं देखना हो कि वो दोनों के पास है मतलब कॉमन है कि नहीं, आपको सिर्फ ये देखना है कि जितने भी फैक्टर इन्वॉल्व हो गए उन सभी में कहाँ पर उनकी मैक्सिमम पावर है, मैक्सिमम पावर वाला उठाओ और मल्टीप्लाई कर दो। तो कौन कौन इन्वॉल्व हुआ है, देखो टू इन्वॉल्व हुआ है, कहीं ना कहीं आपको टू दिख रहा है, थ्री आपको कहीं ना कहीं दिख रहा है और फाइव आपको कहीं ना दिख रहा है। यही तीन लोग हैं जो इन्वॉल्व हैं, अलग अलग पावर है, कहीं पे टू की पावर टू है, कहीं पे टू की पावर वन है, लेकिन है तो टू ही। ऐसी कहीं पे थ्री की पावर टू है, कहीं पे थ्री की पावर वन है, लेकिन है तो थ्री और फाइव, यही तीन लोग हैं। इन तीनों की मैक्सिमम पावर यहाँ मल्टीप्लाई कर दो, ग्रेटेस्ट पावर वाली टर्म। तो टू की पावर टू, टू की पावर वन, ग्रेटेस्ट पावर कहाँ पे दिख रही है आपको, टू की पावर टू ग्रेटेस्ट पावर में नजर आ रहा है। थ्री में देखो थ्री की पावर टू, थ्री की पावर वन, ग्रेटेस्ट क्या, थ्री की पावर टू। फाइव तो एक ही जगह है, तो मतलब फाइव की पावर वन यहाँ है और यहाँ कुछ नहीं होगा तो फाइव की पावर जीरो रहा होगा, तो ग्रेटेस्ट कौन हुआ, फाइव की पावर वन, तो यानी ये फाइव की पावर वन। समझ में आ गई बात आपको? इनको मल्टीप्लाई कर लो, कितना आएगा देखो, आ, टू का पावर टू फोर, थ्री का power two nine, nine four जा thirty six, thirty six into five one hundred and eighty, तो एलसीएम आ जाएगा वन हंड्रेड एंड एट्टी। समझ में आ गई बात, सारा तरीका समझ में आ गया। अब याद करने का तरीका देख लो, जो मैंने शुरू में वादा किया था कि बहुत बार बच्चों को कंफ्यूजन हो जाती है यार किस में स्मॉलेस्ट पावर ले रहे हैं, किसमें ग्रेटेस्ट पावर ले रहे हैं। तो देखो उल्टा रिलेशन चलता है। उल्टा रिलेशन बोले तो, उल्टा रिलेशन बोले तो कि एच फोर क्या होता है, हाईएस्ट, मतलब सबसे ज्यादा, तो हाईएस्ट वाले में आप स्मॉलेस्ट पावर ले रहे हो, उल्टा हाईएस्ट वाले में स्मॉलेस्ट पावर। और एल फोर लीस्ट मतलब सबसे कम, तो सबसे कम वाले में आप ग्रेटेस्ट पावर ले रहे हो, यानी सबसे ज्यादा वाला। ठीक है, तो इस तरह से आप याद रख सकते हो इस तरीके से। ठीक, तो चलिए अब आपको ये क्वेश्चन, ठीक है, मैं हम कैसे इस कॉन्सेप्ट को अप्लाई करेंगे ये समझ में आ गया होगा। ठीक है, और एक और चीज है कि अगर अपने पास दो नंबर हैं, मान लो पहला है नंबर वन, ठीक है, पहला है नंबर वन और दूसरा है नंबर टू, ठीक है, इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन यानी नंबर का प्रोडक्ट बराबर होगा इन्हीं दोनों नंबर के एलसीएम इंटू एचसीएफ के, जो हमें वेरीफाई करना है। ये भी आपको याद रखना है कि देखो ये एलसीएम मतलब इन्हीं दोनों नंबर का एलसीएम, ठीक है, तो जो ये एलसीएम है इंटू एचसीएफ है करोगे तो जिन दो नंबर का आपने एलसीएम और एचसीएफ मल्टीप्लाई किया है उन्हीं दोनों नंबर के प्रोडक्ट के बराबर होगा। ठीक है, जो हमें वेरीफाई करना है। अभी क्वेश्चन करेंगे समझ में आ जाएगा, चलिए करते हैं। ठीक है, आपको ज़्यादा समझ में आएगा। पहला पार्ट देखो, पहला पार्ट अपने पास क्या है, 26 एंड 91। 26 को आप यार रफ में क्या करो, डायरेक्टली सोच सकते हो 13 इंटू टू होता है, है ना, टू इंटू थर्टीन। ऐसी 91 जाते हो थर्टीन सेवन जा, बचपन से पढ़ते हुए आए हो तेरह का पहाड़ा, थर्टीन सेवन जा कितना 91। क्या करना है अपने को, एच सी एफ निकालना है पहले, फिर क्या करना है अपने को, एल सी एम निकालना है। क्या ट्रिक बताया था मैंने कि भाई एच सी एफ में तो हम कॉमन देखेंगे, है ना, क्योंकि एफ फोर फैक्टर, ये फैक्टर तो कॉमन, यहाँ पे तो सी मल्टीपल है, है ना, सी के बाद क्या है मल्टीपल, कॉमन मल्टीपल, तो मल्टीपल के लिए आपको नहीं देखना क्योंकि ये तो फैक्टर है, तो ऐसे भी आप याद रख सकते हो। ठीक है, तो देखो एचसीएफ के लिए मैंने क्या बताया, जो कॉमन चीज है उसकी एच फोर हाईएस्ट का उल्टा यानी लोएस्ट पावर ले लो। तो कॉमन तो यहाँ पे एक ही चीज नजर आ रही है थर्टीन, तो थर्टीन की लोएस्ट पावर भी थर्टीन का पावर वन ही हो जाएगा, क्योंकि दोनों जगह पावर वन है तो उसी वन को ही लोएस्ट मान लो। एलसीएम के क्या करोगे, एलसीएम में जितने भी लोग इन्वॉल्व हो गए, जितने भी लोग इन्वॉल्व हो गए उन सबकी ग्रेटेस्ट पावर। कौन कौन इन्वॉल्व हुआ है यहाँ पर, टू, सेवन और थर्टीन। भले ही थर्टीन दो जगह है लेकिन हम मान के चलेंगे थर्टीन इन्वॉल्व हुआ है। तो टू देखो, टू हर जगह देख लो, एक ही जगह मिल रहा है तो वही उसकी मैक्सिमम पावर हो गई, टू की पावर वन। सेवन देखो एक ही जगह है तो समझ लो वही उसकी मैक्सिमम पावर हो गई। थर्टीन दोनों जगह है, मैक्सिमम पावर क्या, यहाँ भी एक यहाँ भी एक, तो वही मान लो मैक्सिमम भी हो गई। भाई जब पावर बराबर है तो वही लोवेस्ट वही मैक्सिमम, ठीक है। तो ये हो गया। तो कितना आएगा, टू सेवन जा फोर्टीन, फोर्टीन टू थर्टीन करोगे तो कितना हो जाएगा, फोर्टीन थ्री जा फोर्टी टू और फोर्टीन वन जा फोर्टीन और फोर एटीन, कितना वन हंड्रेड एट्टी टू, ठीक है। तो ये हो गया। अब वेरिफिकेशन भी करना था, ठीक है, इन्होंने कहा था कि भैया वेरीफाई भी कर दो, ठीक है, वेरीफाई करो। वेरीफाई कैसे करेंगे हम, वेरिफिकेशन लिखना चाहिए था मुझे, बट कोई दिक्कत नहीं, आप लिख लेना, आपकी इंग्लिश ज़्यादा अच्छी है, ठीक है। यहाँ पे वेरिफिकेशन लिखना, वेरीफाई नहीं। तो कैसे करोगे, यहाँ पर मैंने क्या बोला, एलसीएम इंटू एचसीएफ बराबर होगा पहला number number one into number two, जो दूसरा नंबर है, है ना। तो एलसीएम कितना आया भाई साहब, वन एट्टी टू। एचसीएफ कितना आया, एचसीएफ बोले तो किधर है भाई, ये रहा थर्टीन। नंबर वन, पहला नंबर क्या था, पहला नंबर था ट्वेंटी सिक्स, दूसरा नंबर क्या है नाइन्टी वन। इनको यार आप मल्टीप्लाई कर लेना, एक जैसा आएगा ना, मल्टीप्लाई करने में टाइम नहीं वेस्ट कर रहा, मुझे लगता है कि आप दसवीं में हो तो आपको मल्टीप्लिकेशन आती है, ठीक है। तो इनको मल्टीप्लाई कर लेना, एक जैसा ही आंसर आएगा। तो ये कौन सा था, पहला पार्ट। अब क्या करेंगे हम, दूसरा पार्ट देखेंगे, ठीक है। दूसरा पार्ट देखो, दूसरा पार्ट ये रहा, कितना है फाइव हंड्रेड टेन और नाइन्टी टू, ठीक है, five hundred ten and ninety two. तो फाइव हंड्रेड टेन आप चाहो तो ऐसे रफ में कर लो, नहीं तो थोड़ा सा दिमाग लगाओ तो दिख जाएगा यार कि भैया फाइव हंड्रेड जो टेन है, है ना, इसको क्या मैं फिफ्टी वन इंटू टेन लिख दूँ, लिख सकता हूँ, लेकिन ये प्राइम नंबर तो नहीं है, तो इसको दोबारा से तोड़ लो। फिफ्टी वन क्या होता है, सेवनटीन थ्री जा फिफ्टी वन, बचपन से पढ़ते आए हो, और टेन क्या होता है, टू फाइव जा। तो मतलब रफ में नहीं करो, डायरेक्ट आपको पता लग जाएगा कि क्या क्या आ रहा है इसमें। एक बार टू आ रहा है, ठीक है, एक बार थ्री आ रहा है, एक बार फाइव आ रहा है, एक बार सेवनटीन आ रहा है, खत्म, ठीक है, ये हो गया। अगला क्या है, नाइन्टी टू, नाइन्टी टू भी आप कर सकते हो, टू से दिमाग लगाओ यार, टू से करा होगा फोर्टी सिक्स आया होगा, फोर्टी सिक्स फिर से टू हो जाएगा, ट्वेंटी थ्री आ जाएगा, ठीक है ना, तो ट्वेंटी थ्री तो प्राइम नंबर है, ट्वेंटी थ्री फोर जा नाइन्टी टू, ऐसे भी सोच सकते हो, ठीक है। तो इसको अगर मैं थोड़ा अच्छे से लिखूं तो टू इंटू टू को मैं टू की पावर टू लिख दूं, क्योंकि मेरे को तो भी पावर देखनी पड़ेगी ना, ग्रेटेस्ट लोएस्ट, तो ऐसे पावर की फॉर्म में लिखना ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। अब हमें क्या क्या निकालना है, देखो एच सी एफ एलसीएम निकाल लेते हैं। एचसीएफ बोले तो क्या, एच फोर हाईएस्ट का उल्टा यानी मिनिमम पावर लेनी है जो कॉमन है। एचसीएफ के केस में हम कॉमन फैक्टर देखते हैं, सी एफ कॉमन फैक्टर, ये फैक्टर है तो कॉमन फैक्टर, ठीक है। तो दो ऐसा है जो दोनों में कॉमन है, है ना। तो यहाँ क्या हो जाएगा, दो की पावर एक मिनिमम है, तो ये हो जाएगा एचसीएफ। एलसीएम के केस में हम देखते हैं जो भी इन्वॉल्व हो गया उसकी मैक्सिमम पावर है ना। यहाँ पे हम कॉमन नहीं देखते हैं क्योंकि ये कॉमन मल्टीपल है, तो यार यहाँ कॉमन मल्टीपल देखा जाएगा, ये मल्टीपल थोड़ी तो फैक्टर है, इसलिए इस फैक्टर में हम कॉमन नहीं देखेंगे क्योंकि लेना जो कॉमन होता है वो मल्टीपल है, यहाँ तो फैक्टर लिखे हैं इसलिए कॉमन नहीं देखते। कंफ्यूजन हो तो ऐसे दूर कर सकते हो। तो यहाँ पे आ जाओ, जो भी इन्वॉल्व हो गया, टू इन्वॉल्व हुआ, टू की पावर मैक्सिमम क्या है, टू की पावर टू, बाकी सब तो एक ही एक बार है, लिख दो सीधा यार, थ्री है, फाइव है, सेवनटीन है, ट्वेंटी थ्री है, ठीक है। तो कितना आएगा इनको मल्टीप्लाई करके, टू की पावर टू फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी हुआ, इंटू यहाँ पे इन दोनों को मल्टीप्लाई करना ईजी है, सेवनटीन का टेबल हमने सीखा हुआ है बचपन में, तो यहाँ से कितना सेवनटीन थ्री जा फिफ्टी वन, कैरी गया फाइव, सेवनटीन टू जा थर्टी फोर और फाइव थर्टी नाइन, ठीक है। अब इनको भी मल्टीप्लाई करना आसान है, क्यों आसान है, क्योंकि सिक्सटी में हमें जो जीरो है वो सीधा लिख देना, सिक्स का टेबल पढ़ लेना है, तो सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर का फोर, कैरी गया फाइव, सिक्स थ्री जा एटीन, एटीन और फाइव ट्वेंटी थ्री, ठीक है, ये हो गया। वेरिफिकेशन का काम आप खुद कर लो यार, इतना आप कर सकते हो, ठीक है। कैसे करोगे, H C F into L C M बराबर number one into number two, ठीक है ना, आप कर लेना, दोनों तरफ एक जैसी चीज़ आ जाएगी। तो कौन सा था ये दूसरा, अब बात करते हैं तीसरे की, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन भी आप खुद करोगे, ठीक है, इजी सा हो जाएगा। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, अगले क्वेश्चन में हमें एलसीएम और एचसीएफ ही फाइंड करना है, लेकिन इस बार यहाँ पे हमें तीन तीन नंबर्स गिवन हैं। जैसे पहले पार्ट में है ट्वेल्व, फिफ्टीन, ट्वेंटी वन, तो ठीक है भाई लोग कर लेते हैं। ट्वेल्व को आप क्या लिखोगे, टू टू जा फोर, थ्री जा ट्वेल्व, बाई टू, टू जा फोर यानी टू की पावर टू इंटू में थ्री, टू टू जा फोर, थ्री जा ट्वेल्व। फिफ्टीन को आप क्या लिखोगे, three into five. Twenty one को क्या लिखोगे, थ्री इंटू सेवन। क्या निकालना है, दोनों चीज़ें निकालनी है, एचसीएफ भी निकालना है और एलसीएम भी निकालना है, है ना। कैसे निकालोगे, देखो मैंने क्या कहा, एचसीएफ में हम देखेंगे पहले तो कॉमन फैक्टर कौन है, और जो कॉमन फैक्टर होगा हाईएस्ट का उल्टा यानी कि उसकी मिनिमम पावर देख लेंगे। तो कॉमन कौन है भाई, कॉमन तो जो तीनों के पास हो, अब तीन जने हैं तो तीनों के पास होना चाहिए, वही कॉमन होगा। तीन ही है, तीन की पावर हर जगह एक ही नजर आ रही है, तो वही मिनिमम समझ लो यार।
समझ में आ गई बात? तो ये हो गया एच सी एफ। एल सी एम में हम देखेंगे जो भी इन्वॉल्व हो गया, जो भी इन्वॉल्व हो गया उसकी मैक्सिमम पावर क्या है। एल फॉर लीस्ट तो उसका उल्टा मैक्सिमम पावर क्या है। तो तीन इन्वॉल्व हुआ है, तीन की मैक्सिमम पावर भी वन ही समझो, जब पावर हर जगह एक जैसी ही है। दो इन्वॉल्व हुआ है तो एक ही जगह है तो दो की मैक्सिमम पावर भी यही समझ लो। सात इन्वॉल्व हुआ है, पांच इन्वॉल्व हुआ है, एक ही एक जगह है तो यानी पांच इंटू सात कितना हो जाएगा। देखो टू की पावर टू फोर, फोर फाइव जा ट्वेंटी, ट्वेंटी थ्री जा सिक्सटी, सिक्सटी सेवन जा छः सौ बयालीस यानी फोर हंड्रेड ट्वेंटी। समझ में आ गई बात? तो ये हो गया। अब आप ये मत करने लग जाना कि इनका एच सी एफ और एल सी एम बराबर तीनों नंबर का प्रोडक्ट नहीं, वो दो नंबर के केस में होता है। H C F into L C M number one into number two, जब दो नंबर होंगे तब होगा वैसा। यहाँ अगर आप ऐसा करोगे कि H C F into L C M निकाल दिया और उधर तीनों नंबर का मल्टीप्लीकेशन ले रहे हो, मतलब प्रोडक्ट ले रहे हो, वो गलत हो जाएगा। ठीक है, तीन नंबर में ऐसा मत करना। तो ये समझ में आ गया आपको। ठीक है, कौन सा क्वेश्चन मतलब पार्ट था ये पहला। दूसरे में देख लो यार आप, दूसरे में है सेवनटीन, ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी नाइन। ये तो खुद ही प्राइम नंबर है, ध्यान से देखो ये क्या है, ये खुद ही प्राइम नंबर है, तो आप इनको प्रोडक्ट में क्या लिखोगे, ऐसे ही रहने दो। ठीक है, तो इनका एच सी एफ जब सारे प्राइम नंबर हो मतलब कुछ कॉमन ना हो तो एच सी एफ होता है वन। जब कुछ कॉमन नहीं दिख रहा मतलब वन सबको डिवाइड कर सकता है, वन होता है। और एल सी एम क्या होता है, एल सी एम होता है इन्हीं का मल्टीप्लीकेशन, यानी seventeen into twenty three into twenty nine. ठीक है, ये हो जाएगा। इनको मल्टीप्लाई कर लो यार, मल्टीप्लाई करोगे सेवनटीन का टेबल आता है, सेवनटीन थ्री जा फिफ्टी वन का वन कैरी गया फाइव, सेवनटीन टू जा थर्टी फोर और फाइव, थर्टी नाइन इंटू कितना है ट्वेंटी नाइन। रफ में मल्टीप्लाई कर लेते हैं, थ्री नाइन वन है, इंटू में कितना करना है ट्वेंटी नाइन। ठीक है, तो नाइन वन जा नाइन, नाइन नाइन जा एट्टी वन का वन कैरी गया एट, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन और एट थर्टी फाइव। ठीक है, टू वन जा टू, टू नाइन जा एटीन, टू थ्री जा सिक्स और एक सेवन, कितना आ गया नाइन थ्री थ्री इलेवन। कितना हो गया ये one one three three nine. ठीक है भाई, ये क्वेश्चन हो गया। इसी तरह से अब अगला देखते हैं। ठीक, अगला पार्ट मतलब तीसरा हिस्सा इसका एट नाइन और ट्वेंटी फाइव है। तो ये तो आसान है। एट क्या होता है, two into two into two, ठीक है ना। एट को क्या और लिख सकते हो आप, two into two into two, मतलब ये क्या हो गया टू की पावर थ्री। ठीक है ना, ये क्या हो गया टू की पावर थ्री, चाहे आप रफ में करके देख लेना। नाइन को लिख सकते हो थ्री की power two, three into three nine. Twenty five का लिख सकते हो फाइव इंटू फाइव यानी फाइव की पावर टू। तो कुछ भी कॉमन नहीं दिख रहा तो एच सी एफ तो वन हो जाएगा। जब कुछ भी एक जैसा ना हो तो एच सी एफ कितना हो जाएगा, एच सी एफ हो जाएगा वन। एल सी एम क्या होगा, एलसीएम हो जाएगा कि जो भी फैक्टर इन्वॉल्व है उनकी मैक्सिमम पावर, तो टू इन्वॉल्व है, टू की मैक्सिमम पावर वही है, टू की पावर थ्री, ठीक है, थ्री इन्वॉल्व है, थ्री की पावर टू, फाइव इन्वॉल्व है, फाइव की पावर टू, मतलब ये ऑलमोस्ट यही नंबर, मतलब ऑलमोस्ट क्या बिल्कुल यही नंबर। टू की पावर थ्री कितना एट, थ्री की पावर टू कितना नाइन, फाइव की पावर टू कितना ट्वेंटी फाइव, कितना हो जाएगा देखो ट्वेंटी फाइव को एट से मल्टीप्लाई करना आसान है, ट्वेंटी फाइव फोर जा हंड्रेड होता है तो ट्वेंटी फाइव एट जा टू हंड्रेड होगा, two hundred into nine eighteen hundred. समझ में आ गई बात? तो ये हो गया। चलिए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन तो आसान है यार, एच सी एफ इतना दिया गया है, एल सी एम बताना है, ठीक है। अपने पास दो नंबर हैं, देखो नंबर वन जो पहला नंबर है वो मान लो थ्री हंड्रेड सिक्स है, और नंबर टू जो दूसरा नंबर है वो है सिक्स फाइव सेवन है, और इनका एच सी एफ दिया गया है नाइन, ठीक है, इनका एच सी एफ कितना दिया गया है नाइन। तो अपने को पता है H C F into L C M बराबर क्या होगा, पहला नंबर इंटू दूसरा नंबर। एच सी एफ कितना नाइन, एल सी एम कितना वही निकालना है। नंबर वन क्या है तीन सौ छः, नंबर टू क्या है छः सौ सत्तावन, ठीक है। जिसको कन्फ्यूजन हो रही है कि यहाँ एच सी एफ के बाद ब्रैकेट में ये क्यों लिखा है, तो ये एक लिखने का तरीका है जो ये बताता है कि एच सी एफ निकाला जा रहा है इन दोनों नंबर्स का, और ये लिखने का तरीका है कि H C F L C M की बात हो रही है दोनों नंबर्स की, ठीक है। तो मैंने इसको ऐसे सिंपल में लिख दिया, वही बात है। इसका मतलब क्या है फिर से समझा देता हूँ। ऐसे लिखने का मतलब है इन दोनों नंबर का एच सी एफ, ऐसे लिखने का मतलब है इन दोनों नंबर्स का एल सी एम। तो यहाँ से एल सी एम कितना हो गया तीन सौ छः गुणा में छः सौ सत्तावन डिवाइड बाई क्या जाएगा नाइन, है ना। तो नाइन से तो सीधा सीधा कट रहा है, नाइन वन जा नाइन, नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री, टू बचा, सिक्सटी थ्री कट गया तो टू के आगे थ्री यानी ट्वेंटी सेवन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन। तो यहाँ पे क्या आएगा थ्री हंड्रेड सिक्स को सेवेंटी थ्री से मल्टीप्लाई कर लेना यार, ठीक है ना, ये इंटू में सेवेंटी थ्री यही तो है, देख लो यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर क्या बचा हुआ है तीन सौ छः और यहाँ क्या बचा हुआ है सेवेंटी थ्री। मल्टीप्लिकेशन आपको आता है, यहाँ पे करके लिख दो यार, कौन टाइम वेस्ट करे अपना मल्टीप्लाई करने में, ठीक। तो ये हो गया चौथा। अब देखो जो अगला क्वेश्चन इसमें बोला गया check whether six raise to the power n can end with the digit zero for any natural number n. क्या कहने का मतलब है, अपने पास है six raise to the power n, जो यहाँ पे एन है, ठीक है, एन क्या है, एन कोई नेचुरल नंबर है, ठीक है। इस टाइप के क्वेश्चन कैसे करेंगे ये मैंने बहुत अच्छे से समझाया था पिछली वीडियो में, अगर आपने वो वीडियो मिस करी है तो बहुत बड़ा नुकसान किया अपना, ठीक है। देखो क्या मतलब है इस क्वेश्चन का, पहले वो समझो। कह रहा है सिक्स की पावर एन, यानी कि कोई भी नेचुरल नंबर रख दो, नेचुरल नंबर आप समझते हैं वन टू थ्री फोर ऐसे अप टू इन्फिनिटी, कोई भी नेचुरल नंबर रख दो तो क्या कभी ये जीरो पे एंड होगा? मतलब six raise to the power something जो भी आएगा, क्या कभी ऐसा होगा कि उसके यूनिट प्लेस पे जीरो आ जाए, है ना। जैसे आप सिक्स की पावर वन रखोगे सिक्स आया तो यूनिट प्लेस पे सिक्स है, सिक्स की पावर टू रखोगे थर्टी सिक्स आया, यूनिट प्लेस पे सिक्स है, सिक्स की पावर थ्री रखोगे टू हंड्रेड सिक्सटीन आएगा, यूनिट प्लेस पे सिक्स है। तो कह रहा है कि क्या आप, ठीक है, कोई भी नेचुरल नंबर रखोगे तो कभी जीरो आएगा या नहीं आएगा, ये बताना है। तो इसके लिए मैंने आपको एक कॉन्सेप्ट बताया था, फिर से बता देता हूँ कि अपने पास अगर कोई भी नंबर है, कोई भी नंबर है, ठीक है, उसकी पावर में कोई भी आप नेचुरल नंबर रख दो, ठीक है, अगर ये जो नंबर है इसके फैक्टर में, जो भी इसके फैक्टर्स होंगे, इसके फैक्टर में एटलीस्ट एक बार दो आ रहा है और एटलीस्ट एक बार पाँच आ रहा है, दोनों दो एंड पाँच दोनों आने चाहिए, बोथ। कोई भी नंबर होगा उसका आपने प्राइम फैक्टराइजेशन किया, पावर में कुछ भी हो कोई फर्क नहीं पड़ता, आपको बेस को देखना है, ठीक है। आपने जो भी प्राइम फैक्टराइजेशन किए, ठीक है ना, इसके जो भी प्राइम फैक्टराइजेशन किए उसमें आपको देखना है कि दो और पाँच, कम से कम एक बार दो, कम से कम एक बार पाँच आना चाहिए। अगर ऐसा है तभी इसके यूनिट प्लेस पे, तभी इसके यूनिट प्लेस पे जीरो आएगा, मतलब ये जीरो पे एंड होगा। अगर ऐसा नहीं है, या तो ये दोनों मिस हो या फिर इनमें से कोई एक मिस हो गया, तो जीरो पे कभी एंड नहीं हो सकता है, आप याद रखना, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, हम बोलेंगे कि यार जो है six raise to the power n है, इसके जरा प्राइम फैक्टराइजेशन कर लेते हैं। पावर एन को तो वैसे ही रहने देना, कुछ छेड़ना ही नहीं है। सिक्स को देख लो तो सिक्स को क्या लिख सकते हो, सिक्स को लिख सकते हो टू इंटू थ्री। अब हम क्या बोलेंगे, अब हम बोलेंगे भाई सिक्स का जब हमने प्राइम फैक्टराइजेशन किया, या फिर six raise to power n का ही कर कह लो, क्योंकि एन से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। एन का मतलब क्या होगा यार कि भाई सिक्स रिपीट हो जाएगा उतनी बार, जैसे आप सिक्स को दो बार लिख दोगे, सिक्स की पावर टू, तो सिक्स इंटू सिक्स हो जाएगा, सिक्स की पावर तीन कर दोगे तो six into six into six हो जाएगा। अब जब सिक्स के पास ही फैक्टर में सिर्फ दो और तीन है, ये बात मैंने पिछली बार समझाई थी, तो आप कितने भी सिक्स लिख लो सबके पास ही क्या होंगे, दो और तीन ही तो होंगे। पांच अगर एक सिक्स के पास नहीं है तो कितने भी सिक्स लिखो, पांच तो आएगा ही नहीं ना भाई साहब। तो एन पे फर्क नहीं पड़ता कि पावर में क्या है, फर्क पड़ता है बेस में क्या है, ठीक है ना। तो हम बोलेंगे क्योंकि इसके जब हमने फैक्टर्स किए प्राइम फैक्टराइजेशन, तो यहाँ पे दो तो मौजूद है लेकिन पांच नहीं है, और कोई नंबर अगर जीरो से एंड होना चाहता है तो उसके फैक्टर्स में कम से कम एक बार पांच, कम से कम एक बार दो होना चाहिए। इसके पास पांच नहीं है इसलिए कभी ये जीरो पे एंड नहीं हो सकता। फिर यहाँ पे रोल आएगा फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक का। किसका आएगा? फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक का। ये मैंने आपको पिछली वीडियो में बहुत अच्छे समझाई थी। क्या कहती है फंडामेंटल थ्योरम कि कोई भी कंपोजिट नंबर आपके पास हो उसको आप प्राइम नंबर्स में फैक्टराइज कर सकते हो और ये फैक्टराइजेशन यूनिक होता है।
समझ में आ गई बात? तो हम बोलेंगे कि हमने जब इसका फैक्टराइजेशन किया इसमें पांच नहीं मिला, और फंडामेंटल थ्योरम जो है अर्थमेटिक की वो कहती है कि यही इसका इकलौता प्राइम फैक्टराइजेशन है, दुनिया में और कोई प्राइम फैक्टराइजेशन नहीं होगा जिसको चेक करने की जरूरत पड़े। एक ही था, हमने चेक कर लिया, तो मतलब इसके पास नहीं है, तो पक्की बात है जीरो पे एंड ये नहीं होगा। ये तो मैंने आपको समझाया, लिख के कैसे दिखाएंगे वो मैं लिख देता हूं, आपको ज्यादा अच्छे समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर देखो जो मैंने बोला है वही सब लिख दिया। लिखने का तरीका क्या होगा, हम बोलेंगे a number must have both two and five, a number must have both two and five as its prime factors so that the number can end with zero. मतलब कोई भी नंबर जिसके पास दो और पांच दोनों होंगे वही जीरो पे एंड हो सकता है, ठीक है, दो और पांच दोनों ही होने चाहिए। बट जो six raise to power n है, जब हमने इसको फैक्टर किया तो कितना मिला, टू इंटू थ्री, यानी टू और थ्री है इसके पास, हैज टू, इसके पास टू तो है but not five, but not five, इसके पास पांच मिसिंग है, पांच नहीं है ना इसके प्राइम फैक्टर्स में। And this prime factorization is unique, यही प्राइम फैक्टराइजेशन यूनिक है, मतलब दुनिया में और कोई इसका प्राइम फैक्टराइजेशन नहीं है जहां पे हमें चेक करने की जरूरत पड़ेगी। कौन कहता है ये, according to fundamental theorem of arithmetic. तो इसीलिए हम कह सकते हैं six raised power n can not end with zero. आप में से अगर किसी के दिमाग में आ रहा है कि यहाँ पर ऊपर से सब कुछ समझ में आ गया था, ये फंडामेंटल थ्योरम यहाँ पे क्यों लगाई, तो इसलिए लगाई क्योंकि अगर आप सिर्फ ये चेक कर रहे हो और आपको ये नहीं प्रूफ करना आया कि क्या पता इसका कोई और प्राइम फैक्टराइजेशन है या नहीं, तो सामने वाला बंदा ये कह सकता है कि चलो इस प्राइम फैक्टराइजेशन में तो नहीं है, क्या पता इसका कोई और प्राइम फैक्टराइजेशन होता हो उसमें दो और पांच दोनों होते हो। तो उस बात को काटने के लिए आपके पास क्या है, फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक, कि भैया इसका एक ही यही प्राइम फैक्टराइजेशन है, दुनिया में और कोई नहीं है, ऐसा थ्योरम ये बोल रही है। तो हमें दूसरा और कोई नहीं चेक करना, इससे ही काम चल जाएगा। ये आपको समझ में आ गया। आप देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। तो आप देखो जो क्वेश्चन नंबर सिक्स है, इसमें बोला गया explain why this number and this number are composite numbers. ठीक है, कंपोजिट नंबर्स क्यों है, तो पहले तो इस क्वेश्चन को ही समझो। ठीक है, देखो क्या बोला गया है, seven into eleven into thirteen plus thirteen, ये एक कंपोजिट नंबर है। किस नंबर को कंपोजिट बोल रहा हूँ, बहुत सारे बच्चे तो इसी में कंफ्यूज होंगे कि क्या मैं थर्टीन को कंपोजिट बोल रहा हूँ, इलेवन को बोल रहा हूँ, सेवन को बोल रहा हूँ, किसको बोल रहा हूँ, इनमें से किसी को नहीं बोल रहा। मुझे पता है कि थर्टीन भी प्राइम होता है, इलेवन भी प्राइम है, सेवन भी प्राइम है, तो कंपोजिट किसे पूछ रहा है वो, पहले तो यही समझो। कंपोजिट पूछ रहा है इन सबको सॉल्व करने के बाद जो नंबर बनेगा उसकी बात कर रहा है वो। जो क्वेश्चन है किसकी बात कर रहा है, इसको सॉल्व करोगे तो एक नंबर मिलेगा। कहने का मतलब है कि अगर मैं थ्री इंटू फाइव लिखता हूँ और बोलता हूँ ये नंबर कंपोजिट नंबर है, तो मतलब मैं फाइव को नहीं बोल रहा कंपोजिट, थ्री को नहीं बोल रहा कंपोजिट, मैं फिफ्टीन को कंपोजिट बोल रहा हूँ। क्यों? इसको सॉल्व करके थ्री इंटू फाइव 15 ही तो आएगा, मतलब 15 रहा होगा, उसके नेक्स्ट स्टेप में उसको ब्रेक करके ऐसे लिख दिया गया है ना। तो मैं अगर ये वाला स्टेप गायब कर दूं, आपको नजर भले ना आए 15, बट इसको अगर मैं कंपोजिट प्रूफ करने को बोलूं तो मतलब इसको मल्टीप्लाई करने के बाद जो आ रहा है उसको कंपोजिट करने को बोला जा रहा है। समझ में आ गया लॉजिक? तो वही चीज़ यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी इनका जो सॉल्यूशन आएगा, ठीक है ना, इनका जो सॉल्यूशन आएगा उसको बोला जा रहा है कि उसको कंपोजिट दिखाओ। क्वेश्चन समझ में आ गया तो अब आगे बढ़ूं मैं। देखो जब भी आपके अभी सिलेबस में ऐसा क्वेश्चन जब आएगा ना, तो आप याद रखना कुछ चीज़ें इधर मल्टीप्लाई में होंगी, कुछ चीज़ें या तो इधर मल्टीप्लाई में होंगी या कोई अकेला होगा, लेकिन एक बात कॉमन होगी क्या, कि कोई नंबर ऐसा ज़रूर आपको दे देंगे जो इधर भी हो और प्लस के इधर भी हो, ठीक है। मल्टीप्लिकेशन वाली चीज़ को आप एक जैसा समझो, इधर प्लस के इधर वाला को एक जैसा, इन दोनों तरफ कुछ ना कुछ आपको हमेशा अभी जो आपके सिलेबस में पैटर्न है उसमें एक जैसी चीज़ मिलेगी, वही चीज़ कॉमन ले लो। तो 13 मैंने कॉमन ले लिया, 13 जब मैंने कॉमन लिया तो देखो इतने में से 13 हटाओ, क्या बचा 7 और 11, तो यहाँ बचा है 7 इंटू इलेवन। यहाँ 13 पूरा कॉमन आ गया तो 13 वन जा 13, यानी यहाँ 1 आएगा। भाई कॉमन लेने का ही तो मतलब है इसको किससे मल्टीप्लाई करें कि ये आ जाए, तो 13 वन जा 13 खत्म, ठीक। अब आ जाओ यहाँ पर 13, ये कितना हो जाएगा 11 इंटू सेवन कितना हो जाएगा 77, उसमें एक जोड़ दो, 77 में एक जोड़ दो कितना हो जाएगा 78, यानी कि ये हो गया 78। अब देखो अब यहाँ पर कोई नंबर रहा होगा, ठीक है, यहाँ पर जैसे अभी 3 और 5 15, यहाँ पर कोई नंबर रहा होगा, उसी को तोड़ के ऐसे लिखा, फिर मैंने ऐसे लिखा, फिर मैंने ऐसे लिखा, मतलब इन दोनों को मल्टीप्लाई करके वापस से यही नंबर तो मिलता होगा, क्योंकि उसी को तोड़ के ऐसे लिखा गया था। तो अब आप समझो कि अगर 13 इंटू सेवन करके वही नंबर आता है, है ना, जो इसको सॉल्व करके आएगा, तो मतलब 13 भी उसका एक फैक्टर है, 78 भी उसका एक फैक्टर है, तो दो फैक्टर तो ये हो गए। नंबर खुद भी अपना फैक्टर रहा होगा, 1 भी नंबर का फैक्टर रहा होगा, तो कंपोजिट तो हो ही गया। हालांकि इसके और भी फैक्टर हो सकते हैं, होंगे ही, लेकिन कंपोजिट के लिए हमें क्या दिखाना होता है, ऐसा नंबर जिसके दो से ज़्यादा फैक्टर हो। दो से ज़्यादा मतलब या तो तीन फैक्टर या तीन से आगे। तो हम बोलेंगे this number is composite, this number is composite at it has more than two factors. लिख दूं क्या? आपको समझ में आ गया होगा ना कि ये कंपोजिट क्यों है, मतलब दो से ज़्यादा फैक्टर कैसे आ रहे हैं, क्योंकि नंबर खुद भी अपना एक फैक्टर रहा होगा, एक भी उसका फैक्टर रहा होगा, और 13 भी फैक्टर है, 78 भी पक्की बात है फैक्टर है। तो हम बोलेंगे, हम बोलेंगे this is a composite, this is a composite number as it has more than, it has more than two, two खतरनाक सा बन गया ना, it has more than two factors, ठीक है, और दो फैक्टर से ज़्यादा कैसे पता लग रहा है मैंने आपको समझा दिया। ठीक है, जैसे ये हुआ है बिल्कुल इसके जैसा अगला वाला है, आप कर लेना। ठीक, अब हम देखते हैं अपना, अब देखो जो अगला क्वेश्चन है इसमें क्या बोला गया है, there is a circular path around a sports field, मतलब एक स्पोर्ट फील्ड है उसके अराउंड एक सर्कुलर रास्ता है। Sonia takes 18 minute to drive one round of the field while Ravi takes 12 minute for the same. Suppose they both start at the same point and at the same time and go in the same direction. After how many minutes will they meet again at the starting point? क्या मतलब है इस कहानी में? देखो इस कहानी में मतलब क्वेश्चन में बताया जा रहा है कि एक सर्कुलर फील्ड है जिसके चारों ओर एक सर्कुलर पाथ बना हुआ है। मान लो बीच में खेलने के लिए मैदान है, किनारे किनारे रास्ता है, दो लोग यहाँ पे ड्राइव कर रहे हैं, एक को एक चक्कर लगाने में यानी सोनिया को एक चक्कर लगाने में लगते हैं 18 मिनट और रवि को लगते हैं 12 मिनट। ठीक है, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ Sonia takes is equal to 18 minute. देखो आप ऐसे आप शॉर्ट में मत लिखना, यहाँ पे आपको पूरा लिखना पड़ेगा time taken by Sonia to complete one round is equal to this, अगर आप अच्छे से लिखना चाहते हो। ऐसे यहाँ पे लिखोगे टाइम टेकन बाय रवि, ठीक है, टू कंप्लीट वन राउंड। अब मैं शॉर्ट में इसलिए लिख रहा हूँ क्योंकि मैं आलसी हूँ, बट आप आलस मत दिखाना। ठीक है, यहाँ पर आ गया 12 मिनट। अब यहाँ पे आ जाओ, कहानी में समझो हम क्या करेंगे। हमसे पूछा गया है कि अगर सोनिया मान लो यहाँ से स्टार्ट करती है, रवि भी स्टार्ट करता है और दोनों ही एक ही डायरेक्शन में चलते हैं, रवि भी इधर ही जाता है, सोनिया भी इधर ही जाती है, ठीक है, तो कितनी देर बाद वो फिर से इसी पॉइंट पे आके मिलेंगे? समझ में आ गई बात? तो कितनी देर बाद मिलेंगे, कैसे निकालेंगे इनका एलसीएम, कैसे पता लगा एलसीएम, ध्यान से देखो। अब पहले बात करते हैं सोनिया की और रवि की। सोनिया जो होगी, क्योंकि 18 मिनट लगते हैं तो 18 मिनट बाद एक चक्कर लगा के वापिस से यहीं पे आ जाएगी, ठीक है। और रवि जो होगा 12 मिनट बाद एक चक्कर लगा के उससे पहले यहाँ पहुंच चुका होगा। तो एक 18 मिनट के बाद पहुंची, एक 12 मिनट के बाद, दोनों अलग अलग टाइम पे पहुंचे, नहीं मिले। फिर दूसरा चक्कर लगाएगी सोनिया, 18 मिनट और लेगी, यानी 36 मिनट हो चुके होंगे तब, 18 18, 36 मिनट में सोनिया का दूसरा चक्कर कंप्लीट हो जाएगा। रवि भैया क्या करेंगे, 24 मिनट में ही दूसरा चक्कर लगा लेंगे। भाई पहले में 12 मिनट, दूसरे में 12 मिनट, तो दूसरा चक्कर 12 12 शुरुआत से 24 हो गया। फिर तीसरा 36, यानी कि जब 36 मिनट होंगे तो सोनिया दो चक्कर लगाई होगी, लेकिन वो यहीं पे होगी। लेकिन रवि भैया क्योंकि तेज दौड़ रहे हैं तो ये तीन चक्कर लगा ले होंगे, लेकिन होंगे यहीं पे, देख लो चाहे, ठीक है। पहला चक्कर इसका 18 मिनट में, फिर दूसरा 36 मिनट में, और 36 मिनट बाद इसके तीन चक्कर कंप्लीट हो गए होंगे, यानी 36 मिनट बाद दोबारा से यहीं पे होंगे। तो ये क्या चीज नजर आ रहा है आपको यार, ये कॉमन मल्टीपल ही तो है इनका, लीस्ट कॉमन मल्टीपल, मतलब सबसे पहले जो इनका कॉमन मल्टीपल हो। तो यहाँ से आपको समझ में आता है कि यहाँ पर क्या निकालना है, इनका एलसीएम निकालना है, ठीक है ना। तो यहाँ पे बोलना है हाउ मैनी मिनट्स, ठीक है ना। तो हम यहाँ पे बोलेंगे time after which, time after which they meet again, ठीक है, दे मीट अगेन, यही पूछा है ना। क्या हो जाएगा, एलसीएम, एचसीएफ नहीं एलसीएम, किसका, 18 और क्या था 12, कितना आया इनका भी मैंने निकाल के दिखाया 36 मिनट, ठीक है भाई। तो ये हो गया। आप चाहो तो सिंपल तरीके से निकाल सकते हो, मतलब 12 और 18 का आपको एलसीएम निकालना है। वो सर्कल बना के इसलिए समझाया ताकि आपको पता लगे कि एलसीएम ही क्यों निकाल रहे हैं, एचसीएफ क्यों नहीं निकाल रहे, ठीक है। तो ये हो गया। अच्छा, किसी के दिमाग में आ सकता है कि एलसीएम मतलब लीस्ट कॉमन मल्टीपल, तो लीस्ट ही क्यों लिया, मिलेंगे तो बहुत बार, लेकिन यहाँ पे सबसे पहली बार जब मिलेंगे ना उसका पूछा गया है। भाई देखो शुरुआत करी, अब कब मिलेंगे मतलब अगली बार कब मिलेंगे, यानी सबसे पहली बार कब मिलेंगे, यानी लीस्ट कॉमन मल्टीपल लेना था। तो जिसको इसमें कंफ्यूजन है वो भी दूर हो गई होगी।